नमस्कार छात्रों, आज के हमारी क्लास में एक प्रश्न लिया गया है। आ, ये YouTube के कोई शुभम हैं जिन्होंने ये प्रश्न दिया है। मैम मेरा एक प्रश्न है, राधा घर से निकली, सीता गीता से अच्छा गाती है, मुझे आपसे बहुत डर लगता है। ये तीन वाक्य, यानी क्या इन तीन वाक्यों में अपादान कारक है, कृपया बताइए। तो हाँ, बिल्कुल सही है, आपने सही पहचाना, इन तीनों में ही अपादान कारक है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसमें कैसे अपादान हम कैसे पहचानेंगे, तो देखो सीधा सिंपल सा लॉजिक है। मैंने जब आप लोगों को अपादान कारक पढ़ाया है तो उसमें एक चीज़ बताई है कि अपादान कारक में हमेशा ध्यान रखना, किसी चीज़ का दूर होना यानी अलग होना से दूर होना या पास। अब ध्यान दीजिएगा कि आप जब किताबों में देखते हैं तो किताबों में आपको केवल और केवल दूर होना दिखाया जाता है, यानी अलग होना दिखाया जाता है, उसमें पास नहीं लिखा होता। लेकिन याद रखना पास का उसमें सेंस छिपा होता है। कैसे, वो मैं अभी आपको बताऊंगी। तो अपादान कारक के लिए हमें क्या कहा जाता है कि अपादान कारक का जो हमारा ये से होता है, यदि ये से हमें किसका भाव दे रहा है, किसी चीज़ के दूर होने का या किसी चीज़ के पास होने का, या हमें ये कौन सा भाव दे रहा है, किसी चीज़ की तुलना का। किसका भाव दे रहा है, किसी चीज़ की तुलना का, यानी किसी से तुलना होने का अगर भाव दे रहा है तो वो हमारा क्या होता है, अपादान होता है। बस इतनी सी बात आपको समझनी है। अब बात करते हैं हम, जैसे ये तीन वाक्य यहाँ पे दिए हुए हैं तो इन्हीं तीन वाक्यों को देखते हुए समझते हैं। जब हम बात करते हैं पहले पहले वाक्य की कि राधा घर से निकली, तो आपको कैसे पहचानना है, पहली चीज़ तो आपको कारक पहचानना आना चाहिए। तो कारक क्या है, जहाँ कारक चिन्ह लगा हुआ है, तो आपसे पूछा कि इनमें कारक कौन सा है, तो क्योंकि एक ही कारक दिया हुआ है और कारक चिन्ह यहाँ से दिया है, तो हमें इस से कारक चिन्ह से पहले जो भी आया है वही हमारा वो कारक होगा। ठीक है, पहली कंडीशन ये समझनी है। फिर इसके बाद हमें पता चलता है कि ये से कारक चिन्ह तो हमारा करण कारक भी होता है और अपादान भी होता है। तो करण है या अपादान है, हमें इसमें देखना है। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि राधा जब घर से निकल गई, यानी क्रिया हो गई, तो घर से क्या हो गई, दूर हो गई, घर से अलग हो गई। तो ये अलग होने का बोध करा रहा है, हमें दूर हटने का यानी दूर हो जाने का, अलग हो जाने का बोध करा रहा है, इसलिए इसमें भी क्या है, हमारा अपादान है। अब बात करेंगे दूसरे की, सीता गीता से अच्छा गाती है, तो यहाँ पे गीता से ये जो से है ये गीता और सीता के बीच में क्या करा रहा है, तुलना करा रहा है। हमें यहाँ पे ध्यान देना है। तो ये से क्या करा रहा है, तुलना करा रहा है। तो तुलना कराने का बोध भी हमारा किस में होता है, कारक चिन्ह में ही होता है, सॉरी जो हमारा अपादान कारक होता है उसमें होता है। तो यहाँ पे भी हमें पता चलता है कि ये हमारा क्या है, अपादान है, यानी तुलना तुलना का बोध करा दिया। अब इसके बाद यह मुझे आपसे बहुत डर लगता है, तो आपसे अब आप पहले सोचोगे अपादान खोजने के लिए आपको से खोजना है, तो से कहाँ है, यहाँ, और ये से किससे लग, किसके आगे लगा हुआ है, ये सर्वनाम के आगे लगा हुआ है। तो आपसे ये दोनों यहाँ पे क्या है, साथ में है। तो आपको यहाँ पे ये वाली बात पता चलती है आपसे कि मुझे आपसे डर लगता है। तो देखो इसे आप कैसे पहचानोगे कि ये आपका अपादान है, तो आप इस बात से पहचानोगे कि जब मुझे आपसे डर लगता है तो मैं आपके पास या दूर, मतलब कैसे रहूँगा, पास यानी दूर रहूँगा तो दूर हो जाऊँगा, तो यहाँ पे मैं क्या है आपसे दूर ही रहूँगा जब मुझे डर लग रहा है। तो अलग होने का बोध इसके अंदर निहित है, तो अलग होने का बोध इसके अंदर निहित है, तो ये हमको क्या बताता है कि फिर ये हमारा क्या हो गया, अपादान हो गया। अब इसी के साथ हमारे छात्र कई बार ऐसे बोलते हैं कि मैम यहाँ तो जब डर लगता है तो हमने बोल दिया कि दूर हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, लेकिन अगर हमने कहा कि आ, वह मुझसे प्यार करती है, अगर ऐसे बोला तो मुझसे, अब प्यार करती है तो दूर नहीं जाएगी, प्यार करती है तो क्या होगा, पास आएगी। तो ध्यान रखना, इसीलिए मैंने आपको बोला है कि जब बात दूर होने वाली होती है, दूर होने का बोध जिसमें भी आएगा तो पास होना इसमें अपने आप निहित होता है, क्योंकि वो दूर तभी तो हो रहा है जब पहले पास है, है ना। वो दूर इसलिए हो रहा है क्योंकि वो पहले पास है, अगर वो पास नहीं होगा तो दूर दूर ही है। तो यानी इसके अंदर दूर होना और पास होना दोनों का अर्थ निहित होता है। तो आप जब भी इसको पहचानेंगे यानी अपादान को, तो इस बात को समझ लें कि अगर किसी वाक्य में किसी के पास आने और किसी के दूर हो जाने, पास आने या दूर हो जाने, पास आने या दूर हो जाने, इसका भाव जहाँ भी रहेगा वो क्या रहेगा, वो अपादान ही कहलाएगा। कई बार हमारे जैसे समास होते हैं, तत्पुरुष समास हमारे कारक चिन्हों के आधार पे होते हैं, इसमें भी हमारे छात्रों को काफ़ी सारी परेशानी होती है कि कैसे पहचानें कि ये करण कारक है और कैसे पहचानें कि ये अपादान कारक है। तो उस पर भी मैं एक वीडियो आप लोगों को अलग से बना दूंगी ताकि आप ये समझ सकें। इसके लिए आपको करण और अपादान इन दोनों में अंतर समझना ज़्यादा ज़रूरी है, यानी इन दोनों चीज़ों में अगर आप अंतर समझ लेते हैं तो आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। तो चलो समझती हूँ, उम्मीद करती हूँ शुभम कि आपका ये डाउट जो है वो क्लियर हो गया होगा। वैसे आपने इसका अंदाज़ा सही लगाया था और बिल्कुल सही तरीके से आपने सीखा है। तो आप में से भी अगर किसी को इस तरह का कोई डाउट है या आप पूछना चाहते हैं या जानना चाहते हैं कि ये मैंने जो क्वेश्चन किया है सही है या गलत है या कोई और भी डाउट हो, तो आप भी कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन छोड़ सकते हैं। मैं जल्दी ही उस पर कोशिश करूंगी कि आपको वीडियो के थ्रू आपको चीज़ें समझा सकूं। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।